और जार्खन हाई कोट का सरकार से सवाल है कि बालू घाटों की नीलामी में क्यों नहीं ली जाती ग्राम सभा की इजासत है लगु खनीज, बालू, स्टोन, चिप्स और अन्य मामलों में कितनी बार ली गई ग्राम सभा से अनुमती ये पूछा है कोट ने पंचायती राज एक्ट 2001 की संशोधित नियमावली 2019 को क्यों नहीं किया गया अब तक लागू राजस्वेवं भूमी सुधार वभाग और ग्रीकारव वभाग ने अब तक संशोधित नियमावली को अनुमोदित नहीं किया है मौामले के अगले सुनवाई 25 फरवरी को होगी तो दीखें अब कोट ने ये पूछा है कि ग्राम सभा की अनुमती क्यों नहीं ली गई ग्राम सभा से बात क्यों नहीं की गई पंचायती राज एक्ट 2001 की संशोधित जो नियमावली है उसके तहत अब मामले के अगली सुनवाई 25 फरवरी को होगी ज्यादा जानकारी दे रहे हैं सईयोगी दीपक इस वक्त हमारे साथ जुड़े वें दीपक देखें पंचायती राज एक्ट की बात कहीं कोट ने और साथ ही ये कहा कि ग्राम सभा की अनुमती क्यों नहीं ले गई क्यों नहीं बात की गई जब बालु घाटो की निलामी हो ऐसे मामलों में जिसे जुने हुए जयन प्रशाद की अदालत में ये मामला पिछे दिन वाया था जिसमें मोके करूप से ही कोट में कहा है कि पिसा एक 296 के प्रावधान क्यों नहीं लागू चाहिए और अदालत में ये भी का कि जो अस्तरिय जो गवर्नेंस होना चाहिए वो गवर्नेंस यहां पर लागू नहीं हो रहा है जिससे चुने हुए जयन प्रशाद की अपना काम ठीक से नहीं कर पा रहा है जो तिहतरवे समित्तान संसोधन के तर जो पावर्स दिये गए थे रिप्रेजेंटेटेटिव को वो फुल्फिल नहीं हो पा रहे है तो ऐसे सभी मामलों के आईकोट में कहा है कि राज्य सरकार ये बताए कि पंचायती राज एक 2001 की संसोधित नियमावली जो 2019 में बननी थ जिदान सभा की समीती ने भी इसकी सिफारिश कि जी संसोधित नियमावली को जल से जल लागू किया जाए चले शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए दीपाक आपका लाइक और शेयर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा